Hi everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके पास एक न्यू रेसिपी लेके आई हूँ। आज मैं आप लोगों को chana dal bhapa बना के दिखाऊंगी। सबसे पहले आप चना दाल लीजिए। चना दाल को कुछ समय के लिए भिगो के रख दीजिए। कुछ मिर्ची लिया है, कोकोनट पाउडर लिया है, सरसों का तेल लिया है, नमक लिया है। चना दाल फूल जाए तो उसको अच्छी तरह से धो के इसका अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। जब ये हल्का सा पेस्ट हो जाए तो आप इसमें मिर्ची और कोकोनट पाउडर भी मिला दीजिए और साथ में इसको अच्छा पेस्ट बना लीजिए। जब ये पेस्ट हो जाए तो इसे एक बाउल में निकाल दीजिए। फिर इसमें थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार मिलाइए और थोड़ा सा सरसों मिलाइए और सबको अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए। जब ये मिक्स हो जाए तो इसमें कड़ी पत्ता मिला दीजिए। फिर एक बाउल लीजिए, उसमें थोड़ा सा तेल दीजिए, उसको अच्छी तरह से उसमें लगा दीजिए। चना का जो पेस्ट था उसको उसमें डाल दीजिए। फिर अच्छी तरह से उसको सेट कीजिए। फिर इसे स्टीमर की हेल्प से स्टीम दे दीजिए। पंद्रह मिनट के बाद आपका chana dal bhapa बनके रेडी हो गया है। फिर आप स्टीमर से इसको निकाल के थोड़ा टाइम के लिए ठंडा करके चाकू की हेल्प से इसको निकाल दीजिए। ये देखिए कितना इजीली ये निकल गया है। और जैसे आपको चाहिए वैसे आप इसको काट लीजिए। ये देखिए चना दाल का भापा खाने के लिए रेडी है। आज का रेसिपी आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में शेयर बोलिएगा। अगर आप मेरे चैनल में न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक करना नहीं भूलिएगा। मिलती हूँ कल नए ब्लॉग के साथ। Bye bye, take care.